दोस्तों, आपको शायद मालूम होगा कि इस समय पूरे भारत देश में और ख़ास तौर से यूपी में काफ़ी ज़्यादा छापेमारी चल रही है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा अनरजिस्टर्ड क्लिनिक्स पे, नर्सिंग होम पे, Ultrasound Centre पे, Pathology Labs पे और Medical Store पे काफ़ी ज़्यादा छापे लग रहे हैं और जो भी बिना रजिस्ट्रेशन के अपना Clinic चला रहे हैं, Pathology Lab चला रहे हैं, नर्सिंग होम चला रहे हैं, Ultrasound Centre चला रहे हैं, उन्हें जो है उनके Clinics को सील किया जा रहा है और चालक को जेल भेजा जा रहा है। तो ऐसे में हमारे पास काफ़ी सारी comment आ रही है। हमारे व्यूअर्स पूछ रहा है कि सर, नवंबर के महीने के बाद क्या ये कार्रवाइयाँ थम जाएंगी, क्या ये जो छापेमारी चल रही है ये नवंबर के महीने के बाद रुक जाएंगी या नहीं, या फिर जारी रहेगा। तो इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे कि नवंबर के महीने के बाद क्या होगा, क्या ये कार्रवाइयाँ रुक जाएंगी, छापेमारी रुक जाएंगी या आगे भी जारी रहेंगी। और दूसरी बात हम आपको ये बताएंगे, जो हमारे आयुष डॉक्टरों के रिगार्डिंग गवर्नमेंट ने आदेश जारी किया है, जो कि आयुष में डॉक्टर आते हैं जैसे कि B M S, B U M S, B H M S doctor हैं और ये एलोपैथिक मेडिसिन से प्रैक्टिस कर रहा है, इनके रिगार्डिंग क्या आदेश किया है गवर्नमेंट ने, ये भी हम आपको बताएंगे। तो दोस्तों, आप वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है आपके लिए, आप इस वीडियो को अंत तक देखना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना दोस्तों। तो दोस्तों, आज से करीब महीना भर पहले हमारे यूपी के माननीय मुख्यमंत्री Yogi Adityanath जी ने एक आदेश जारी किया था, जिसके बारे में न्यूज़पेपर में भी आया था। आप ये देख सकते हैं न्यूज़पेपर की कटिंग। तो इसमें लिखा है, झोला छाप को सीधा जेल, Clinic सील, Yogi Adityanath. तो इसमें आप देखने की कोशिश करेंगे, कोने में लास्ट में लिखा है, प्रदेश में बड़े स्तर पे व्यापक रूप से अभियान चलाकर अवैध Clinic को सील किया जाए व अवैध डॉक्टरों को सीधा जेल में पहुंचाया जाए। अभियान दिन में नहीं रात में भी बड़े स्तर पे चलाया जाए। अक्टूबर और नवंबर के महीने में व्यापक तौर पर अभियान में तेज़ी दिखाई जाए। तो इसमें ये कहा गया है कि ये जो अभियान है ये दिन में नहीं रात में भी चलाया जाए, मतलब रात में भी क्लिनिकों पे, Pathology Lab पे और अल्ट्रासाउंड पे और नर्सिंग होम पे, हॉस्पिटल पे और Medical Store पे छापे मारे जाएं, दिन में नहीं रात में भी। और ये भी और ये कहा गया है कि अक्टूबर और नवंबर के महीने में व्यापक तौर से अभियान में तेज़ी दिखाई जाए, मतलब अभियान में तेज़ी दिखाई जाए। ये नहीं कहा गया कि अक्टूबर और नवंबर महीने के बाद अभियान बंद कर दिया जाए या अभियान रुक जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। तो ये आपकी मिसअंडरस्टैंडिंग है कि अक्टूबर और नवंबर के बाद अभियान रुक जाएगा। अभियान जो है नहीं रुकेगा, अभियान चलेगा, लेकिन थोड़ी सी जो है अक्टूबर और नवंबर महीने में तेज़ी दिखाने को कहा गया है। और अमरोहा के डीएम भी ये कहती हैं कि झोला छाप डॉक्टरों के खिलाफ आगे भी जारी रहेगा अभियान। तो अभियान आगे जारी रहेगा और आप इस वीडियो में भी, क्लिप में भी आप देख सकते हैं।
इसके अतिरिक्त इससे पूर्व 12-15 Clinic और सील किए गए। चूँकि अभियान निरंतर चलता है, लेकिन माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा दिए गए झोला छाप के विरुद्ध अभियान आदेश से और बल मिला है।
तो इतनी बात क्लियर हुई कि अभियान अभी चल रहा है और आगे भी चलेगा, नवंबर के बाद भी ये अभियान लगातार चलेगा। और बहुत सारे बच्चों का ये भी डाउट है कि अभियान जो चलाया जा रहा है वो Clinic और Pathology Labs पर ही सीमित है या फिर Medical Store पे भी जो है छापे लग रहे हैं। तो हम आपको बता देते हैं कि Medical Store पे भी जो है छापे लग रहे हैं। आप ये आर्टिकल में देख सकते हैं कि, कि औषधि विभाग की टीम ने पकड़े अस्सी हज़ार की प्रतिबंधित दवाइयाँ। जब ये छापेमारी चल रही थी और अब भी चल रही है Medical Store पे, तो एक जगह Medical Store पे जब छापा लगा तो वहाँ पे अस्सी हज़ार रुपये की प्रतिबंधित दवाइयाँ, मतलब जो नारकोटिक दवाइयाँ होती हैं जो कि आजकल लोग नशे में इस्तेमाल करते हैं, वो दवाइयाँ पाई गई, तो उस Medical Store को सील कर दिया गया। और इसी तरीके से जो है पूरे देश भर में Medical Store पे भी छापे लग रहे हैं। फिर दूसरी खबर ये है जो कि हमारे आयुष डॉक्टरों के लिए आई है। आयुष डॉक्टर जैसे कि B M S, B U M S, B M S, ये सब जो एलोपैथिक में प्रैक्टिस कर रहे हैं, इनके लिए खबर आई है कि आप देख सकते हैं आर्टिकल में भी है कि अब बी यू एम एस डॉक्टर जो भी हैं, बी एम एस हैं, बी यू एम एस हैं, बी एन वाई एस हैं, ये सब ड्रिप नहीं लगा पाएंगे, एलोपैथिक दवाइयों का ज़्यादा यूज़ नहीं करेंगे। जो इनके गवर्नमेंट ने कंडीशन दी है, जितनी मेडिसिन अलाउ की है सिर्फ वही फर्स्ट एड मेडिसिन चलाएंगे, ज़्यादा एलोपैथिक मेडिसिन नहीं चलाएं, अपनी पैथी में ही काम करें। क्योंकि आजकल आप देख रहे हैं कि B U M S, B M S, B N Y S करके मतलब आयुष के कोर्स करने के बाद और टोटल एलोपैथिक दवाइयाँ चला रहे हैं, ड्रिप लगा रहे हैं, हॉस्पिटल खोल के बैठे हैं, भर्ती कर रहे हैं, इंजेक्शन लगा रहे हैं, एंटीबायोटिक लगा रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा हाई। तो इसको देखते हुए गवर्नमेंट ने यह आदेश किया है कि अपनी पैथी में ही काम करें, ज़्यादा एलोपैथिक दवाई का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि एलोपैथिक दवाई का इस्तेमाल करने के लिए सिर्फ एम बी बी एस और एक ये छोटा सा डिप्लोमा है सी एम एस ई डी की, इसमें कुछ एक सौ बाईस दवाइयाँ हैं, इनके बेस पे ही एलोपैथिक दवाई से प्रैक्टिस हो सकती है। तो इसलिए जो है अगर आप आयुष डॉक्टर हैं तो जो है अपनी पैथी में ही काम करें। यूनानी बी यू एम एस किया है तो यूनानी में काम करें, बी एम एस किया है तो आयुर्वेदिक में काम करें, और बी एच एम एस किया है तो होम्योपैथिक में प्रैक्टिस करें। तो ये जो है गवर्नमेंट के आदेश हैं। और दोस्तों आने वाले टाइम में ये सब और ज़्यादा सख्त हो जाएंगे, तो इसलिए आप जो है ध्यान दीजिएगा। अगर आप प्रैक्टिस करते हैं, मेडिकल प्रोफेशनल हैं, आप Clinic चलाते हैं, अपने नियमों के हिसाब से काम करिए, सिस्टम के साथ काम करिए, गलत काम मत करिए। तो दोस्तों हमने आपको सारी जानकारी दे दी, एक रजिस्टर्ड Pharmacist होने के नाते हमने आपको जेन्युइन जानकारी दी। हम तो हम उम्मीद करते हैं आपको हमारी दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें। और आपके मन में कोई भी डाउट हो, कोई भी शंका हो तो आप हमसे comment बॉक्स में पूछ सकते हैं। दोस्तों फिर मिलते हैं आपसे नई वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।